Bigg Boss O T T में अभिषेक पे हावी होते हुए दिख रहे हैं elvish yadav. जैसे ही उन्होंने as a wild card entry मारा है, हर कोई एल्विश से इन्फ्लुएंस होकर के उसी की तरफ जा रहा है और अभिषेक जो है उसके साथ में एक अच्छे दोस्त जैसा बिहेव कर रहा है। और जैसे ही इस हफ्ते का वीकेंड में टास्क आया, उसके बाद से पूरे के पूरे गेम के इक्वेशन चेंज हो गए। पूरे घर के अंदर में बस मोहब्बत वाला माहौल चल रहा है और उस वीकेंड के वार से हर कोई बस अपना लव एंगल बनाना चाह रहा है। पता नहीं क्यों बेबिका elvish yadav के साथ में अपना लव एंगल बनाना चाह रही है, वहीं पे aashika bhatia elvish yadav से फुल चिपक करके बैठी है। कल रात को जब डिस्कशन चल रहा था तभी elvish yadav ने इस चीज को इंडिकेट किया कि मेरे साथ में ये सब हरकत ना करे, मेरे साथ में ये चिपक करके बैठना और इस तरह से बिहेव करना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। कुछ बैड टच और गुड टच के बारे में बात करने लगे कि जैसे एक लड़की को पता चलता है कि एक लड़का उसको कितने अच्छे तरह से छू रहा है या बुरे तरह से छू रहा है, बिल्कुल वैसे ही उन्हें भी पता चलता है कि कोई लड़की उनको कैसे छू रही है। वैसे लव एंगल इतना कुछ चल ही रहा है तो शुरू से ऑडियंस का कहना था कि अभिषेक मल्हान के साथ में jiya shankar कुछ ज्यादा ही सपोर्टिव लग रही है और इन दोनों की जोड़ी भी क्यूट लग रही है। और इसी चीज को वीकेंड के वार पे सेट करके दिया गया कि यही लोग जीतेंगे और ये लोग जीतने के बाद में आपस में प्यार वाली जो बातें हैं वो शुरू हो जाएगी और एग्जैक्टली वही होने लगा। fukra insaan से भी पूछा गया था कि तुझे इस घर में कौन अच्छी लग रही है, तो उन्होंने तीन ऑप्शन में से दो तो हटा दिए थे, तो बचती थी आशिका और jiya shankar. पूरा घर आशिका को लेकर के अटकले लगाया जा रहा था कि इसके साथ में fukra insaan का कुछ चल रहा है। फलक ने ये तक कह दिया था कि कितना भी सख्त लौंडा हो, लेकिन जब लड़की के आंसू निकलते हैं तो हर लड़का फिसल तो जाता ही है और यहाँ पे fukra insaan भी जो है उसके साथ वैसे ही बिहेव कर रहा है। पिछले तीस दिनों में वो बिहेवियर किसी भी लड़की के साथ में नहीं देखा जो कि aashika bhatia के साथ में देख रही हूँ। लेकिन रियलिटी तो यही है, aashika bhatia थर्ड राउंड में ही रो चुकी थी जब उसको करंट शॉट दिया जा रहा था। उस वक्त में अभिषेक मल्हान को रुकना चाहिए था। मैं लिटरली जब टीवी देख रहा था उस वक्त में मैं यही सोच रहा था कि भाई अब जो है ना तू झूठ बोल दे, कम से कम उसको इलेक्ट्रिक शॉक तो नहीं लगेगा। लेकिन वो बंदा एकदम फेयर फेयर के गेम में पहुंच गए और इस चीज को कहीं ना कहीं सेट किया elvish yadav ने कि fukra insaan कुछ ज्यादा ही गेम में घुस गया है, सिर्फ गेम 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 हर चीज में गेम ही सोचता है, मैं ऐसा नहीं सोच पा रहा हूँ। तो इससे ये चीज समझ में आया कि हाँ उस दिन उसको रुकना चाहिए था पर रुका नहीं। कोई भी होता तो शायद रुक ही जाता था, पर aashika bhatia पूरी रो बैठी थी, अंदर से टूट गई थी वो। और यही रीजन था जिसके वजह से fukra insaan उसके साथ में थोड़ा सॉफ्ट होकर के पेश आ रहा था और जिसको पूरे घर के लोग जो है प्यार समझ रहे थे। अब जब ये सारी बातें चल रही थी, फलक ये सारी चीजें कह रही थी, तब jiya shankar का कहना था कि fukra insaan इससे स्मार्ट लड़की डिजर्व करता है, वो लड़की स्मार्ट नहीं है। फलक का कहना होता है कि तू उस चीज को लेकर के इतना ऑब्सेस्ड क्यों हो रही है, तुझे क्या इंटरेस्ट है उसमें। उसके ऐसे धीरे धीरे वो अपना जिस तरह से दिखाती है मतलब एक्ट, उसे यही समझ में आ रहा हो कि ये बंदी प्यार में पड़ी हुई है। और फाइनली कल के दिन में जाकर के fukra insaan को कह देती है I love you, मैं कोई डी एम वगैरह नहीं करूंगी और डी एम में जाकर के मैं thank you क्यों लिखूंगी, लिखना होगा I love you लिखेंगे और मैं डी एम का ही क्यों वेट करूं, मैं इसी घर में बोल देती हूँ। तो वो बोलता है बोल दे भाई, और बंदी कह देती है कि I love you. अब ये जो सीन है सारे के सारे फैंस को लग रहा होगा कि भाई दोनों के बीच में अच्छी जम रही है, मस्त लग रहा है, लेकिन रियलिटी ये है कि मैडम हो चुकी है नॉमिनेट और उसके बाद से अभी वीकेंड आ रहा है तो कहीं घर से बाहर निकलना जाए, इस वजह से भाई ये लव एंगल बनाया जा रहा है, जो कि aashika bhatia ने भी ट्राई मारा है कि तुझे कैसी लड़की चाहिए तू बता ना, मैं घूंघट पहन करके भी आ जाऊंगी। तो ये जो सारी चीज लड़कियां खेल रही है घर के अंदर में लव एंगल वाला गेम, ये सारा का सारा भाई सिर्फ और सिर्फ नॉमिनेशन से बचने के लिए है कि कहीं घर से इविक्ट ना हो जाए और वीकेंड के बारे में जो है एक अच्छा खासा सपोर्ट बना रहेगा। मुझे अब तक jiya shankar का I love you यही लग रहा है। jiya shankar एक और चीज के लिए ट्विटर पे ट्रेंड हो रही है, hashtag shame on you Jiya Shankar चल रहा है। elvish yadav को पीने का पानी चाहिए था और वो पानी ऑफर किया गया जिया की तरफ से, जिसमें उसने साबुन मिला करके दे दिया और elvish yadav पी भी गया। अब देखो भाई मुझे नहीं पता ये गेम की स्ट्रैटेजी थी या क्या थी, क्योंकि अविनाश का कहना था कि कोई भी इंसान ऐसा पानी पिएगा तो फटाक से थूक देगा, लेकिन वो पी गया, उसको पता ही नहीं चला। jiya shankar भी हंस हंस के मजे ले रही थी कि हाँ यार पता ही नहीं चला। इन दोनों को इन दोनों को कोई अच्छे से पेल रहना भाई तो वो है elvish yadav, क्योंकि अविनाश की लंका लगा करके भाई साहब ने मजे लिया और मुझे तो बिल्कुल नहीं समझ आया कि वो नॉमिनेशन था क्या। बंदे ने कहा कि मुझे फलक बहुत अच्छी लगती है और ये साला वहां पे कांटा बन के बैठा है, मैं चाहता हूँ मेरे रास्ते का कांटा हट जाए। भाई ये ट्रिगर करना हुआ एक तरह का, भाई ने पूरे तरह से पेल दिया और मेरे को ऐसा लगता है कि बस बिना सोचे समझे बोल दिया मजे लेने के लिए। अब भाई साहब जो है उसको तब से गीली मिट्टी गीली मिट्टी गीली मिट्टी बोल रहे हैं, इसके ऊपर में कोई आवाज नहीं उठाएगा कि ये उसको ढीला बोल रहा है। अभी भी वो एक तरह से देखा जाए तो गे बोल रहा है, जैसे कि दिल्ली में कहा जाता है ढीला है ढीला गा, समझ रहे हो ना क्या है, वही चीज वो कहने की कोशिश कर रहा है। अविनाश जितना दूध का धुला दिख रहा है, जितना शरीफ और जितना स्टैंडर्डाइज दिख रहा है ना, उतना तो नहीं है। उसको भी पता है कि इस लेवल पे कैसे खेलते हैं और भाई साहब जैसे यहाँ पे सिस्टम सिस्टम बोल रहे हैं, बिल्कुल वैसे उसने गीली मिट्टी बोल दिया है। तो ये सारी चीजें चल रही है, काफी इंटरेस्टिंग है। fukra insaan कहीं ना कहीं शैडो हो जाता है पर फिर उसको खींच करके elvish yadav अपने साथ में ले आता है, क्योंकि एल्विश जब भी कोई कांड करता है पूरा घर इकट्ठा हो जाता है और ऑडियंस की नजर सिर्फ elvish yadav पे रहती है। So that was my point of view, what's your take? आपने इस एपिसोड को कैसे देखा और इन सारे इंसिडेंट को कैसे लिया, कमेंट सेक्शन पे जाकर के जरूर बताना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो।